गिंती की पुस्तक अध्याय 25 इस्राइलियों का वेशगमन और उसका दंड इस्राइली शित्तिम में रहते थे और लोग मुवाबी लड़कियों के संग कुकर्म करने लगे और जब उन स्त्रियों ने उन लोगों को अपने देवताओं के यग्यों में नेवता दिया, तब वे लोग खाकर उनके देवताओं को दंडवत करने लगे, यो इस्राइली बालपोर देवता को पूजने लगे, तब यहवा का कोप इस्राइल पर भड़क उठा, और यहवा ने मूसा से कहा, प्रजा के सब पधानों को पकड़ कर यहवा के लिए धूप में लटका दे, जिस से मेरा भड़का हुआ कोप इस्राइल के उपर से दूर हो जाए, तब मूसा ने इस्राइली नैयों से कहा, तुम्हारे जो जो आदमी बालपोर के संग मिल गये है, उन्हें घात करो, और जब इस्राइलियों की साई मंडली मिलाप वाले तंबु के द्वार पर रो रह अपने साथ अपने भायों के पास ले आया, इसे देखकर, एलियाजर का पुत्र पिनहास, जो हारुनियाजक का पोता था, उसने मंडली में से उठकर हाथ में एक बर्ची ली, और उस इस्राइली पुरुष के डेरे में जाने के बाद वह भी भीतर गया, और उस पुरुष और उस त्री दोनों के पेट में बर्ची बेद दी, इस पर इस्राइलियों में जो मरी फैल गई थी, वह थम गई, और मरी से चोबिस हजार पुरुष मर गए, तब यहवा ने मुसा से कहा, हारुनियाजक का पोता एलियाजर का पुत्र पिनहास, जिसे इस्राइलियों के ब किया है कि मैंने जलकर उनका अंतर नहीं कर डाला, इसलिए तु कह दे कि मैं उससे शांती की वाचा बानता हूँ, और वह उसके लिए और उसके बाद उसके वंश के लिए सदा के याजकपत की वाचा होगी, क्योंकि उसने अपने परमश्वर के लिए जलन उठी, और उसने इस्राइलियों के लिए प्रायश चित्त किया, जो इस्राइली पुरुष मिद्यानी स्त्री के संग मारा गया, उसका नाम जिमरी था, वह साल का पुत्र और शिमोनियों में से अपने पित्रों के घराने का प्रधान था, और जो मिद्यानी स्त्री मारी गई, उसका नाम कोजबी था, वह सूर की बेटी थी, जो मिद्यानी पित्रों के एक घराने के लोगों का प्रधान था। फिर यहवा ने मूसा से कहा, मिद्यानियों का सता और उन्हें मार, क्योंकि पोर के विशे और कोजबी के विशे वे तुमको छल करके सताते हैं। कोजबी तो एक मिद्यानी प्रधान की बेटी और मिद्यानियों की जाती बहन थी, और मरी के दिन में पोर के मामले में मारी गई।